तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोग का मेरी इस नए वीडियो में। और ये वीडियो होने वाली है Modding MasterClass की वीडियो नंबर 2। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ थोड़े से tools को setup करना, क्योंकि जो हमारी अगली वीडियो आने वाली है उस वीडियो में जो जो tools आप लोगों को देख मतलब लगेंगे काम वहाँ पे, वो सारे tools आप लोगों को मैं आज ही डाउनलोड करा के आज ही setup करा दे रहा हूँ, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँ वहाँ पे मैं सीधे Modding करना शुरू करूँगा तो आप लोग भी उसी सारे tools का यूज़ करते हुए मॉड करना स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली हमें दो tools की नीड होने वाली है। सबसे पहला हमारा है कि डी एन स्पाई टूल होगा, दूसरा टूल है हमारा ए पी के ईजी टूल। अब दोनों टूल क्यों काम आएँगे ये मैं आपको जल्दी से बता दे रहा हूँ, फिर इनको डाउनलोड कैसे करना है ये बताएँगे, ठीक है। तो हमारे पास मान लीजिए ये है गेम के ए पी के, आपके पास कोई भी ए पी के हो सकती है। जब मैं कल आपको करना बताऊंगा तो मैं सब कुछ डेमोन्स्ट्रेट करूंगा, तो अभी ज़्यादा बर्डन ना लेना अपने दिमाग पे। तो ये है मान लीजिए आपके गेम की ए पी के। अब इस ए पी के के अंदर से जो सारी फाइलें हैं उनको कैसे हम लोग निकालेंगे, उनको निकालने का काम करेगा हमारा A P K easy tool. A P K के अंदर से सारी फाइलें जो भी इंपॉर्टेंट फाइलें जिनको मॉड करना है वो सारी फाइलों को निकालने का काम करेगा ए पी के ईजी टूल। फिर डी एन स्पाई टूल की मदद से हम लोग उन फाइल्स को मॉड कर देंगे। जब मॉड हो जाएगी तो वो सारी फाइलों को इस ए पी के के अंदर डालने का कौन काम करेगा, ए पी के ईजी टूल। तो I hope so कि आप लोग जल्दी से ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं ये थोड़ा बहुत आपके दिमाग में चला गया हो, ठीक है। आइए हम लोग शुरू करते हैं। और डी एन स्पाई आपको कैसे डाउनलोड करना है, गूगल पे चले जाना है, सिंपल से आपको डी एन स्पाई लिख देना है और डी एन स्पाई लिखते ही सबसे पहली जो वेबसाइट निकल के आएगी वो होगी गिटहब की। तो गिटहब की वेबसाइट पे आपको चले जाना है और यहाँ पे देख पा रहे होगे आप लोग एक 32 बिट के लिए है डी एन स्पाई, एक 64 बिट के लिए। तो आपको अपने कंप्यूटर का जो वर्जन है वो पता होना चाहिए कि मेरा कंप्यूटर 32 बिट सपोर्ट करता है या 64 बिट। अगर आपको नहीं पता तो प्लीज़ कमेंट डाउन करिएगा, मैं आप लोग को बता दूंगा कि कैसे पता करना है, ठीक है। तो आपको अपने हिसाब से यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कैसे करना है, सिंपल से इसके ऊपर आप क्लिक करोगे और ये यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग ए पी के ईजी टूल के ऊपर। गूगल पे आपको सिंपल से सर्च करना है ए पी के ईजी टूल और सर्च करने के बाद जो सबसे पहले फॉरम एक्स डी ए की वेबसाइट आ रही है इसके ऊपर हम लोगों को टैप कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे टैप करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे जब स्क्रॉल करते चले जाओगे ना तो यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड लिंक एक आपको मिलेगी गूगल ड्राइव की। इस डाउनलोड लिंक के ऊपर आप लोगों को क्लिक कर देना है और डाउनलोड लिंक के ऊपर क्लिक करते कुछ इस टाइप से गूगल ड्राइव का सेक्शन खुल के आएगा। फिर आपको क्या करना है, राइट क्लिक इसके ऊपर करना है। इसके ऊपर अगर मैं ऐसे राइट क्लिक यहाँ पे करूँ, अ, फिलहाल हो नहीं रहा था राइट क्लिक तो मैंने लेफ्ट क्लिक कर दिया इसके ऊपर और अभी कुछ इस टाइप से सेक्शन आ रहा है। पर अगर आपका सेक्शन यहीं पे रुका रह जाता है तो आपको क्या करना है, ये जो डाउनलोड का बटन है इसके ऊपर ऐसे टैप कर दोगे तो यहाँ पे कुछ इस टाइप से डाउनलोड का सेक्शन खुलाएगा, ठीक है। फिर डाउनलोड एनी वे पे आप लोग को क्लिक कर देना है और I hope so कि ये अभी थोड़ी देर में ये देखिए डाउनलोड होना शुरू हो गया, ठीक।
अब मैं मानता हूँ कि आप लोगों ने इसको पूरा अच्छे से दोनों चीज़ को डाउनलोड कर लिया होगा। डाउनलोड करके आप लोग अपने डेस्कटॉप पे या फिर जहाँ पे भी आपका मन हो एक अच्छा सा फोल्डर बना लीजिए Game Modding का, Game Modding tutorials का, और उसके अंदर इन दोनों tools को समर्पित कर दीजिए, मतलब डाल दीजिए, ठीक है। अब आप लोगों ने दोनों tools को डाल दिया है। अब दोनों tools को कैसे install करना है, कैसे यूज़ करना है, ये मैं क्विक ओवरव्यू दे दे रहा हूँ। अगली वीडियो में भी मैं बताऊंगा, पर इस वीडियो में भी मैं थोड़ा सा बता दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए मैंने एक न्यू फोल्डर अपना बना लिया है और इसका नाम मैं रख दे रहा हूँ मॉड, और इसके अंदर डी एन स्पाई में डाल दे रहा हूँ और ए पी के इजी टूल को डाल दिया, ठीक है। और डी एन स्पाई को कैसे यूज़ करना है, इसके ऊपर जब आप रार फाइल आप लोग डाउनलोड करोगे, क्योंकि यहाँ पे ये जो फाइल डाउनलोड होगी ना, ये जिप फाइल होने वाली है। जिप फाइल को जब आप लोग डाउनलोड कर लोगे विनरार से, उसके बाद उसको एक्सट्रैक्ट कर लेना। I hope so कि आपको पता होगा कि विनरार से कैसे फाइल को एक्सट्रैक्ट करते हैं। राइट क्लिक करना सिंपल से फाइल पे, विनरार अगर install होगा तो एक्सट्रैक्ट हो जाएगी, ठीक। और एक्सट्रैक्ट करने के बाद I hope so कि आपको भी इस टाइप से एक फोल्डर मिल चुका होगा। फोल्डर के ऊपर हम लोग डबल क्लिक करेंगे और सिंपल से यहाँ पे डी एन स्पाई एक पड़ा होगा और डी एन स्पाई के ऊपर यहाँ पे डबल क्लिक आप जैसे ही करोगे तो ये यहाँ पे ओपन हो जाएगा। जैसे कि अभी मेरा में मतलब थोड़ी देर में ओपन हो ही जाएगा। तो इसी टाइप से आपका डी एन स्पाई भी ओपन हो जाने वाला है। यहाँ पे देख पा रहे होगे डी एन स्पाई ओपन हो रहा है। अब हो सकता है कि आप लोगों में जब डी एन स्पाई ओपन हो तो बहुत सारी चीज़ें ना आ रही हो, तो उसकी चिंता ना करिएगा, वो सब चीज़ें मैं सेकंड वीडियो में जो भी इसके बाद वीडियो आएगी उसको सेटअप करा दूंगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पे ए पी के इजी टूल है, यहाँ पे देख सकते हैं ए पी के इजी टूल को भी आप लोग जब जिप से अनजिप कर दोगे, मतलब एक्सट्रैक्ट कर दोगे, तो कुछ इस टाइप से आपको ये फोल्डर देखने को मिलेगा और फोल्डर के ऊपर डबल क्लिक करोगे तो कुछ इस टाइप से यहाँ पे फाइलें मिलेंगी। और ये है हमारा एग्जैक्ट टूल, यहाँ पे डबल हम लोग क्लिक कर देंगे तो ये हमारा टूल यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। और इस टूल को कैसे यूज़ करना है, डी एन स्पाई को कैसे यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को आने वाला ये जो ट्यूटोरियल होने वाला है हम लोगों का, उसमें बिल्कुल बेसिक से बताने वाला हूँ। तो बिल्कुल मतलब चिंता तो आप लोग बिल्कुल ही ना करो कि भाई हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है। उस वीडियो को देखने के बाद आप लोग ओपन डीएलएल्स वाले गेम्स को हैक करना चुटकियों में सीख जाओगे। मैं सब कुछ आप लोगों को इन डिटेल बताऊंगा और वो वीडियो काफ़ी बड़ी होने वाली है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बकवास करता हूँ, बहुत ज़्यादा डिटेल्स देने लगता हूँ, तो वीडियो ऑब्वियस सी बात है बहुत लंबी हो जाती है। तो प्लीज़ जब भी आप उसको देखिएगा तो अपना बिल्कुल अच्छे से टाइम ले के देखिएगा, तो मतलब बोर ना होइएगा। अगर आप लोग अपना टाइम नहीं दोगे तो रियलिटी यही रह जाएगी कि हमेशा रह जाओगे कॉपी पेस्टर्स, दूसरे की चीज़ें कॉपी करके पेस्ट करोगे, या फिर आप लोग खाली रह जाओगे वैल्यू एडिटर्स। वैल्यू एडिटर्स वो लोग होते हैं जो लोगों को गेम में कोई ऊपर जैसे सौ कॉइन है, सौ कॉइन की वैल्यू मिल गई, अब सौ कॉइन को हज़ार कर रहे हैं, हज़ार से लाख कर रहे हैं, बस उतने तक वो लोग सीमित हैं, उससे आगे उन लोगों का दिमाग नहीं बढ़ सकता, उससे आगे वो लोग चल ही नहीं पा रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों को उन दो कैटेगरी में नहीं जाना है, आप लोगों को एक मॉडर बनना है। तो मॉडर बनने के लिए प्लीज़ अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए।
और मैं आप लोगों को एक खास चीज़ और बता देना चाह रहा हूँ कि जब आप लोगों का ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा, यहाँ पे ओपन डी एल हम लोग कंप्लीट कर लेंगे I L two C P P और मेटा डेटा और ये लिब वाला जो भी सब है कंप्लीट कर लेंगे, फिर हम लोग ए पी के या फिर ऐप्स, जो आपकी ऐप्स आती है ना, उनको कैसे मॉड करते हैं, वो सारी चीज़ों के ऊपर हम लोग चलने वाले हैं। तो वो अभी काफ़ी दूर है, वो काफ़ी ज़्यादा फ्यूचर है, क्योंकि अभी मुझे ए पी के के अंदर की बहुत सारी चीज़ें आप लोग को बतानी है। लाइक अगर मैं आप लोगों को एक शॉर्ट सा एग्जाम्पल दे दूँ तो यहाँ पे ये देख सकते हैं बॉल ब्लास्ट है, इसको मैं सबसे पहले अपने फोल्डर में डाल ले रहा हूँ। मैं कल आप लोगों को इसी एपीके के अंदर मतलब सारी चीज़ें करके दिखाने वाला हूँ कि बॉल ब्लास्ट एक गेम है, इसके ऊपर क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं हम लोग, ये सब चीज़ें हम लोग कल देखने वाले हैं। तो भी मैं ज़्यादा मतलब सारी चीज़ें मतलब रिवील नहीं करूँगा कि क्या-क्या मतलब कल चीज़ें मैं बता दूंगा आप लोगों को, पर मैं अभी यहाँ पे जल्दी से कुछ दिखाना चाह रहा हूँ एपीके के अंदर का स्ट्रक्चर, तो मैं इसको डिकम्पाइल कर दे रहा हूँ यहाँ से। अभी कोई भी मतलब ज़्यादा बर्डन ना लेना कि यार डिकम्पाइल कैसे किया जाता है, कंपाइल कैसे किया जाता है, साइन एपीके क्या होता है, जिप अलाइन क्या होता है, ये सारी की सारी चीज़ें आप लोग धीरे-धीरे मेरे साथ सीख जाओगे इस पूरी सीरीज़ में, क्योंकि इस सीरीज़ का नाम ही है मॉडर मास्टर क्लास। मास्टर क्लास का क्या मतलब है कि मॉडिंग के हर एक टूल में आप लोग मास्टर बन जाओ। मतलब कि आपसे कोई भी अगर पूछे यार ये डिकम्पाइल तुम क्यों कर रहे हो भाई, ये कंपाइल तुम क्यों करते हो, यार ये साइन एपीके का क्या मतलब है, तो हर एक चीज़ का आपके पास एक अच्छा खासा जवाब होना चाहिए, क्योंकि आप लोगों ने मुझसे सीखा है, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता कि सिर्फ काम चलाओ हम लोग सीखें। तो डिकम्पाइल सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पे देख सकते हैं तो यहाँ पे कुछ ऐसी फाइल्स आ चुकी हैं, ठीक है। अब असिस्ट के अंदर, बिन के अंदर, डाटा के अंदर जाने के बाद ये जो मैनेज है ना, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि ये जो यूनिटी ओपन डीएलएल वाले गेम है, आप लोग हमेशा ध्यान रखना, जब भी कोई आपको गेम की एपीके मिले तो हमेशा उसको जब आप लोग यहाँ पे जाके डिकम्पाइल करोगे और डिकम्पाइल करने के बाद ये जो हम लोग डायरेक्टरी में गए हैं ना, असिस्ट बिन डाटा मैनेज, अगर मैनेज के अंदर आपको इस टाइप की डीएलएल फाइल्स मिलती हैं तो हमेशा खुश हो जाना, क्योंकि आप लोग उस गेम को बहुत ही आराम से मॉड कर लोगे, क्योंकि वो यूनिटी बेस्ड गेम है और यूनिटी बेस भी कौन सा, लो सिक्योरिटी यूनिटी बेस, क्योंकि high security unity based game कौन से होते हैं, I L two C P P libs वाले। अभी हम लोग लिब्स वाले के ऊपर पहुंचे नहीं है, अभी हम लोग कहाँ पे हैं, ओपन डी एल एल्स के ऊपर, वो भी यूनिटी का सबसे लोअर वर्जन है सिक्योरिटी का। तो ये आप लोग बहुत ही आराम से कर लेने वाले हो, ठीक है। सो आई होप सो कि मेरी ये क्विक सेटअप इंट्रो वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और आप लोगों ने अपने tools को सेटअप कर लिया होगा। अगर आप लोगों ने सेटअप कर लिया तो प्लीज़ कमेंट डाउन कर दीजिएगा कि हाँ सेटअप कर लिया है। और मेरी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।